दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं BYJU'S Exam Prep पर। 1824 में जोसेफ एस्पिन नाम का एक व्यक्ति जो पत्थर का काम करा करता था, उसने अचानक एक दिन कुछ लाइमस्टोन और क्ले को अपने घर के ही किचन में स्टोव में लगाया और काफी देर तक गर्म करने के बाद उसको क्रश करने के बाद उसको एक पाउडर फॉर्म का मटेरियल मिला जिसकी स्ट्रेंथ और बाइंडिंग प्रॉपर्टी कमाल की थी। यह था Cement का आविष्कार 1824 में इंग्लैंड में जोसेफ एस्पिन द्वारा। इसके करीब 80 साल बाद इंडिया में Cement का उत्पादन प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ। 1914 पे मेजरली पोरबंदर गुजरात में इसका मैन्युफैक्चर हुआ, लेकिन कुछ अटकलों की बात सही माने तो मद्रास में 1904 में ऑलरेडी एक स्मॉल इसका मैन्युफैक्चरिंग हो गया था। Cement के आविष्कार के बाद लगभग 80 साल बाद जो भारत में उसका कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ, लेकिन आज के समय में पूरे विश्व का 8% प्रोडक्शन थ्रू इंडिया होता है। अगर मैं इसके प्रोडक्शन पर आऊं तो इसका प्रोडक्शन स्टार्ट होता है फ्रॉम अ बॉम्ब, एक माइनिंग साइट को जहां पर हमारे पास एडिक्वेट मिनरल्स या मटेरियल हैं वहां पे ब्लास्ट किया जाता है और ब्लास्ट करने के बाद जो हमारे पास वहां से लाइमस्टोन, शेल्स या क्ले मटेरियल होता है उसको ट्रांसपोर्ट करके हम प्रॉपर साइट पे क्रश करते हैं। क्रशिंग करने के बाद एक क्रशिंग करने के बाद हमारे पास बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि that are in adequate proportion. Cement को बनाने के लिए आपके पास लाइमस्टोन, आपके पास शेल्स, आपके पास क्ले मटेरियल का एक प्रपोर्शन होना चाहिए। जब आपने ब्लास्ट किया था और ब्लास्ट करने के बाद जब आपने वहां से ब्लास्ट किया मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करके लाए, तो जरूरी नहीं कि वो एक स्टैंडर्ड एडिक्वेट प्रपोर्शन में रहा हो, आपने क्रश भी कर दिया तो वहां से बाद उसको एक प्रॉपर प्रपोर्शन में लाया जाता है लाइमस्टोन, क्ले, शेल्स और अदर मिनरल्स को, और उसको फिर एक किल में रखा जाता है जहां पे 1400 डिग्री सेल्सियस तक उसको हीट किया जाता है और वहां से हमारे पास फाइनली पाउडर्ड फॉर्म में Cement मिलता है जिसमें हम जिप्सम भी ऐड करते हैं। अगर आपने जिप्सम ऐड नहीं किया तो जहां पर आप Cement बना रहे हैं आप उसको घर तक ले जा ही नहीं पाएंगे, दीवार पर लगा ही नहीं पाएंगे, उससे पहले वो सेट हो जाएगा। तो जिप्सम क्या करता है, डिले करता है सेटिंग टाइम को।
ओके, तो अगर मैं आपको फिर से एक टेबुलर फॉर्म पे ये सारी चीजें दिखाऊं तो सबसे पहले जब आपने ब्लास्ट किया, ब्लास्ट करने के बाद आपके पास शेल्स, लाइमस्टोन और क्ले आपके पास आ गए। आप ऐसे ही किसी भी साइट को ब्लास्ट नहीं कर देंगे, आप वहीं को ब्लास्ट करेंगे जहां पे आपके पास प्रॉपर लाइमस्टोन, शेल्स और क्ले आपके पास मिले। उसको आपने क्रशर में डाला, क्रशर में डालने के बाद आपके पास बहुत पाउडर फॉर्म में आपके पास आ गया, लेकिन जरूरी नहीं कि स्टैंडर्ड प्रोपोर्शन में हो। लाइमस्टोन, क्ले, इन सब का प्रोपोर्शन सही हो ऐसा जरूरी नहीं है। तो आपने उसके बाद उसको प्रोपोर्शन सही प्रोपोर्शन किया with the help of proper units, और उसको आपने ग्राइंडिंग मिलकर किल में डालिए। किल मतलब यहाँ पर जो टेम्परेचर होगा that will be around 1400 degree centigrade. Kiln में डालने के बाद प्रॉपर प्रोपोर्शन में डाला गया था यहाँ से आपके पास, आपके पास उसको कूल किया जाता है और कूल करने के बाद आप जिप्सम ऐड करते हैं ताकि आपके पास जो Cement है जो आप स्ट्रेंथ और बाइंडिंग देगा, ऐसा नहीं कि साइट में ही वो सेट हो गया। आप चाहते हैं कि आप उसको प्रॉपर ईंट तक ले जा पाए या अपने पिलर तक ले जा पाए, नहीं तो जहां पे मजदूर बना रहे हैं वहीं सेट हो जाएगा। तो जिप्सम ऐड किया जाता है और फाइनली उसको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। तो this is the complete process of making cements. Students को अक्सर बहुत डाउट रहता है Cement, कंक्रीट और मोर्टार में। Cement तो बाइंडिंग मटेरियल है जो स्ट्रेंथ भी देता है, ठीक है, इसका मैंने आपको पूरा बता ही दिया। लाइमस्टोन इसमें है, क्ले है, शेल्स है। कंक्रीट मतलब Cement में आपके पास सैंड, ग्रेवल्स मतलब एग्रीगेट्स, वाटर का प्रॉपर प्रोपोर्शन है। Cement प्लस एग्रीगेट्स कोर्स और fine plus sand plus water, that is concrete. और जहां पर एग्रीगेट्स नहीं है, ओनली Cement और सैंड है, that is mortar. For example जो आप देखते हैं कि ब्रिक्स रखे जाते हैं दीवार को बनाने के लिए, उसमें जो आपके पास चिनाई हो रही होती है उसमें एग्रीगेट नहीं होते, ओनली Cement होता है या सैंड का प्रोपोर्शन होता है। तो जहां पर एग्रीगेट्स नहीं है दैट इज मोर्टार। जैसे आप प्लस्तर करते हैं, ईंट दीवार वाले जो आप वॉल बना रहे हैं वहां पे ईंट का जो कंस्ट्रक्शन होता है वहां पे आप मोर्टार लगाते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। For more such videos please follow our channel. एक शॉर्ट बनाया था कल मैंने फायर के ऊपर, उम्मीद करता हूं आपने देख लिया होगा, नहीं तो प्लीज देख लीजिएगा, ठीक है। ये मैं आने वाला हूं आपके पास फ्राइडे नाइट को, ठीक है। ये दो सेशंस ये ऑलरेडी ले चुका हूं, ये आपके पास लेने वाला हूं। वर्कशॉप पे फिर मिलेंगे आपके पास फ्राइडे 7:30 पीएम पर, ऐप पर होगा, इसको Register कर लेना आप दोस्तों 7:30 पीएम पर। कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा और, और किन टॉपिक्स के आपको वीडियो चाहिए। Thank you, take care.